Hello friends, welcome back to my channel. आज हम धुली हुई उड़द की दाल मैं कैसे बनाती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही इजी मेथड से बनाएंगे, बिल्कुल जैसे गांव में मिलती है ना उड़द की दाल, दाल चावल मिलते हैं ना खाने में, <laughs> आज हम एज इट इज़ बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने धुली हुई उड़द की दाल को मैंने पहले दो घंटे भिगो के रखा था। आप चाहे तो थोड़ी देर दस से पंद्रह मिनट भिगो के रख सकते हैं गर्म पानी में, अगर आपको जल्दी नहीं है तो आप दो घंटे दाल को भिगोएं। फिर यहाँ पर मैंने कुकर लिया है, कुकर में दाल ऐड करी है, पानी ऐड करा है, चॉप करके टमाटर, हरी मिर्ची चॉप करके और हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से इसको मिक्स कर कर विसल आने तक पकाएंगे। इसमें मैं तीन विसल लेकर आऊँगी। ढक्कन लगाकर अच्छे से बंद कर दें और तीन सीटी आने तक इसको पकने दें। तीन सीटी के बाद देख सकते हैं आप ये दाल इस तरीके से हुई पक गई है अच्छे से। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दाल बिल्कुल हलवा नहीं हुई है, हमें हलवा नहीं पकाना है दाल का। इस तरीके से इसके मतलब दाल दिखनी चाहिए। जब हम तड़का लगाएंगे तब वो मिक्स हो जाती है। ये देख सकते हैं कितने अच्छे से ये कुक हो गई है दाल। अब हम यहाँ पे एक पैन लेंगे, इसको हम देसी घी में तड़का लगाएंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच, दो बड़े चम्मच देसी घी लिया है। जब अच्छे से हमारा घी गर्म हो जाएगा हम यहाँ पर लो फ्लेम रखेंगे और घी गर्म होने के बाद हम थोड़ा सा हींग डालेंगे, फिर ला, सूखी लाल मिर्च डालेंगे और फिर जीरा डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये सब हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है, लो फ्लेम रखनी है ताकि ये सब मसाले जले ना, लाल मिर्च जल ना जाए, इसका कलर आना चाहिए। फिर हम जो हमने उबाल के दाल रखी हुई थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर कर, अगर आपको दाल ये थोड़ी थिक लग रही है तो थोड़ा आप गर्म पानी, तेज़ गर्म पानी ऐड करें और अच्छे से इसको तीन से चार मिनट तक पकने दें। फ्रेंड्स आप इसको धनिया पत्ते के साथ सर्व कर सकते हैं, बट ये धनिया के साथ सर्व नहीं की जाती, तो मतलब मैंने जैसे खाई है मैं तो वैसे आपको बता रही हूँ। और आप इसको ऐसे ही तड़के के साथ सर्व करें। लास्ट में भी आप इसमें तड़का डाल सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, घी का ही डालें, घी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। फ्रेंड्स ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके यहाँ पे कैसी दाल बनती है और ये कैसी लगी वो भी। Thanks for watching, bye.